सबसे पहले तो यार तुम सभी को विश्वकर्मा पूजा का बहुत बहुत शुभकामनाएं। और हाँ, एक और बात तो मैं बताना भूल गया, कल मैंने जब मांगा चैप्टर पे वीडियो बनाया था उस वीडियो पे मेरे से थोड़ा सा गलती हो गया था। अब देखो यार, वहां पर मैंने बोला था कि सैबो व्हाइट ट्रांसपोंडर स्नेल का यूज करता है, जबकि सैबो हड़बड़ी में व्हाइट वाले ट्रांसपोंडर स्नेल को यूज करने के बजाय नॉर्मल वाला यूज कर बैठता है, जिस वजह से मरीन उसको जो है ट्रैक कर पाती है। और वैसा ही सीन मेरे साथ हुआ, मैं भी वीडियो बनाने के चक्कर में हड़बड़ी में चैप्टर पढ़ के बना दिया। खैर इंसान से ही गलती होती है, उसको मारते इग्नोर, और मुझे लगता है तुम सब भी इग्नोर मार दोगे। आओ आकर के आज के मेन मुद्दे पे बात करते हैं। तो यार जैसा कि तुम सबने थंबनेल और टाइटल देखा है, किंग ऑफ द वर्ल्ड और किंग ऑफ द पायरेट में फर्क क्या होता है। बहुत सारे लोगों को लगता है कि किंग ऑफ द पायरेट और किंग ऑफ द वर्ल्ड दोनों एक ही बात होता है, लेकिन ऐसा नहीं है। ऊपर से one piece फैंस के बीच में बहुत ही ज्यादा मिथ फैला हुआ है कि जो सबको हरा देता है, सब कुछ जीत लेता है और one piece में कोई ट्रेजर व्रेजर है उसको जो है खोज लेता है, वो पायरेट किंग होता है। ऐसा कुछ नहीं है, जबकि पायरेट किंग का एक्चुअल मतलब एकदम उल्टा टाइप का इससे। सबसे पहले बात करते हैं किंग ऑफ द पायरेट की। अब किंग ऑफ द पायरेट कौन था? गोल्डी रॉजर, जिसने one piece को ढूंढा था और ग्रेट पायरेट एरा को स्टार्ट किया था। वहीं अगर मैं बात करने जाऊं किंग ऑफ द वर्ल्ड की, तो किंग ऑफ द वर्ल्ड अभी के टाइम पे है ईमू सामा, और ये शायद से 800 साल पहले से है और अभी भी ये किंग ऑफ द वर्ल्ड बन के राज कर रही है। उस एम्प्टी थ्रोन में बैठती है, जिस बारे में पता किसी और को नहीं है सिवाय फाइव एल्डर्स के। अब हाँ, सैबो ने भी पता कर लिया है कि उस एम्प्टी थ्रोन में कोई बैठता है या फिर बैठती है, लेकिन उसको मिटाने के लिए क्या किया मुझे शायद बताने की जरूरत नहीं है। सीधा भाई यूरेनस दे मारा। अब देखो यूरेनस दे मारा ये अभी कंफर्म नहीं हुआ है, बस ज्यादातर प्रेडिक्शन तो यही बोल रहा है कि वो कोई एंशिएंट वेपन का हमला ही था, और मुझे भी यही लगता है। खैर देखो, किंग ऑफ द वर्ल्ड बनना चाहता था रॉक्स डी जेबेक, और रॉक्स डी जेबेक के बाद अगर कोई बनना चाहता था वो था सिकी द गोल्डन लायन, और उसके बाद से किसी ने भी उधर ध्यान नहीं दिया। लेकिन हाँ, अभी के टाइम पे ब्लैक बियर्ड उधर ध्यान दे रहा है, वो रॉक्स डी जेबेक को फॉलो करता है, जिस तरह से उसने अपने शिप का नाम भी सेबर ऑफ जेबेक रखा है, प्लस वो आइलैंड बिहाइव में जाकर के अड्डा मार के बैठा है। लगता तो यही है ये next king of the world बनना चाहता है। अब इससे पहले तो जेबेक ने ट्राई किया था, लेकिन जेबेक फेल हो गया था। मुझे जहां तक लगता है जेबेक ने काफी ज्यादा मिसकैलकुलेशन किया होगा। पहले तो उसको लगा होगा फाइव एल्डर्स को टपकाना होगा, और उसको टपका दो फिर जो रॉक्स पायरेट है उनकी जगह ले लेगी, हम बन जाएंगे किंग ऑफ the world. लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। एक जन है जो परछाई के पीछे अपना पहचान छुपा के actual king of the world है। अब देखो रॉक्स डी ज़ेबेक कैसे हारा था वो बात मुझे शायद बताने की जरूरत नहीं है। गॉड वैली का मामला हर किसी को पता है। रॉजर गार्प हाथ मिला लिए थे और इन लोगों के वजह से ज़ेबेक हार गया था, रॉक्स पायरेट खत्म हो गया था। हाँ वो बात अलग है उस गॉड वैली में क्या क्या हुआ था, कैसे हारा था, वो चीज का पता नहीं है, जो कि हमें फ्यूचर में बताया जाएगा। लेकिन क्या तुम सबको पायरेट किंग और किंग ऑफ the world का एक्चुअल मतलब पता है? नहीं पता है। सबसे पहले आता है पायरेट किंग के मतलब की। देखो सेबोडी आर्क में रैली जब लूफी से पूछता है पायरेट किंग को लेकर के, मतलब ऐसे पूछता है कि क्या तुम इतनी सारी चीजों को कॉन्करर कर पाओगे, वहां पर लूफी का जवाब सिंपल था। वो क्या कहता है तुम खुद ही सुन लो। और यही ट्रू मीनिंग होता है किंग ऑफ the pirate का। यहां पर मैं तुमको और थोड़ा अच्छे से समझाता हूं। देखो रॉजर क्या किया था, वो पूरी दुनिया घूमा था, एक एक आइलैंड पे गया था और ऐसा शायद कोई आइलैंड बचा नहीं था जहां पर रॉजर ना गया हो। एक आइलैंड का पता नहीं, मैं गारंटी के साथ नहीं कह सकता, रेजिन आइलैंड, because वहां हर वक्त बिजली गिरता रहता है, तो हो सकता है वहां पे रॉजर नहीं गया होगा, लेकिन ये भी हो सकता है वो रॉजर है किसी ना किसी तिगड़म लगा के चल जाए। बट जो अपना रॉजर था वो किंग ऑफ the pirate था, वो दुनिया के हर राज को जान चुका था और वो उस वर्ल्ड का सबसे फ्री बंदा था, वो आजाद था, उसको कोई काबू में नहीं कर सकता था, उसको जहां मन चाहे वहां जा सकता था। यहीं पे तुम देखो योंको को, न्यू वर्ल्ड में उनका राज चलता है, लेकिन फिर भी वो लोग अपनी टेरिटरी के बजाय दूसरे की टेरिटरी में अगर जाएंगे बवाल खड़ा हो जाएगा, मार काट मच जाएगा, वो लोग कहीं भी मतलब ऐसे नहीं जा सकते हैं। बट वही रॉजर की अगर हम लोग बात करें, रॉजर हर जगह पे गया था। साथ ही साथ क्या रॉजर ने हर किसी को हराया था? ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, उसने खुद कंफर्म किया है व्हाइट बियर्ड को उसने नहीं हराया था, हमेशा उनका फाइट ड्रॉ में खत्म हुआ है। प्लस बिग मॉम से भी वो फाइट नहीं किया था, वो वहां से पॉनक्लिफ चुराया था। बट यहाँ पे सबसे बड़ा सवाल का जवाब तो यही मिलता है कि वो आजाद था। one piece में क्या है किसी को नहीं पता, इतना मैं कह सकता हूं। हिस्ट्री तो है, 800 साल पुराने इतिहास को लेकर के वहां पे जानकारी दिया गया है, because rally ने ये बात बताया था कि उनको पता है हिस्ट्री के बारे में, और ये निको रॉबिन को बताता है, पर निको रॉबिन जानने में इंटरेस्ट नहीं है क्योंकि वो खुद खोजना चाहती है। साथ ही साथ रॉजर का वो फाइनल लाइन याद है जब रॉजर लाफ्टेल में गया था वहां पर रॉजर कहता है काश मैं तुम्हारे एरा में पैदा हुआ होता जॉय बॉय। यहां पर 99.9% one piece फैंस ये सोचते हैं कि रॉजर यहां पर पास्ट वाले जॉय बॉय की बात कर रहा होगा, 800 साल पहले जब जॉय बॉय था उसकी बात कर रहा था। तो यहां देखो ऐसा हो सकता है, लेकिन एक और पॉसिबिलिटी भी है, जरा तुम गौर करना। अभी भी तो एक जॉय बॉय है जो रिटर्न किया है, और ये जॉय बॉय एक न्यू वर्ल्ड को क्रिएट करेगा, one piece को खोजने के बाद एक नया एरा लाएगा। तो यहाँ पर एक और पॉसिबिलिटी ये भी है, रॉजर यहाँ पर फ्यूचर की भी बात कर सकता है। Because देखो रॉजर वो बंदा था ना जिसको पास्ट प्रेजेंट फ्यूचर सब कुछ मालूम था, उसको पता था फ्यूचर में जॉय बॉय आएगा। तो यहाँ पर हो सकता है रॉजर ये कहना चाहता होगा उस लाइन से, काश मैं तुम्हारे एरा में पैदा हुआ होता, मतलब ये कि अभी वाला जो जॉय बॉय है इस एरा में पैदा हुआ होता। यहाँ पे कुछ लोग भड़क सकते हैं, लेकिन मैंने यहाँ पर कहा कि दोनों और ध्यान देना, पास्ट भी हो सकता है फ्यूचर भी हो सकता है, कोई कंफर्म नहीं है। लेकिन हाँ, जब one piece खोज लेगा ना लूफी, उस वक्त हम लोग को पता चल जाएगा। इतना समझ में आया किंग ऑफ द पायरेट का मतलब क्या है? सबसे फ्री बंदा, आजाद, वो जहां चाहे वहां जा सकता है। अब आते हैं किंग ऑफ द वर्ल्ड की, जिसे रॉजर हमेशा से ठुकराता आया है। सिकी ने ऑफर किया था, रॉजर ने लात मार दिया, उसको वो चीज नहीं चाहिए। और अभी के टाइम पे और 800 साल से यार राज कौन कर रहा है? ईमू, जो कि current king of the world है इतने टाइम से। देखो अगर तुम उस एम्प्टी थ्रोन को भी देखो ना, वहां पर ग्रैंड लाइन में जो आइलैंड्स हैं वो बना हुआ है, साथ ही साथ उसका लोकेशन भी एक ऐसे जगह पे है एकदम सेंटर में, और आगे में बहुत सारे स्वॉर्ड्स गाड़े हुए हैं, एकदम गेम ऑफ थ्रोन्स वाला वाइब दे रहा है, पर ये अलग है, गेम ऑफ थ्रोन्स नहीं है। ईमू जो है उस गद्दी में बैठती है, वो वर्ल्ड को रूल करती है, अपने हिसाब से नियम चलता है, किसी को भी स्लेव बना दो, किसी को भी टपका दो, किसी को भी हिस्ट्री जानने मत दो, जिसको चाहे उसको पकड़ के बेच दो। सैबोडी में देख रहा था ना, स्लेवरी चल रहा था, ऑक्शन चल रहा था मरमेड का, और सेलेस्टियल ड्रैगन तो है ही साले चूतिए। एट the end मैं क्या कहना चाहता हूँ, किंग ऑफ द वर्ल्ड मतलब होता है वर्ल्ड को रूल करना, किंग ऑफ द पायरेट मतलब आजाद होना। और ये हो सकता है कि लूफी पूरे वर्ल्ड को आजाद करवाना चाहता है, because Luffy at the end सबसे फ्री बंदा है, वो आजाद है, उसको कोई पकड़ नहीं सकता, उसको कोई काबू में नहीं रख सकता, उसको जो मन करता है वो वो करता है। उसका दादाजी उसको एडमिरल बनाना चाहता था, वो वो भी नहीं बना, वो क्या बना? पायरेट। Because pirate का मतलब one piece में अलग है। बहुत सारे लोग समझते हैं कि पायरेट मतलब समुद्री लुटेरा, जबकि one piece के वर्ल्ड में पायरेट का मतलब होता है वो बंदा जो सेल करता है, समुंदर में घूमता है, जो एडवेंचर करता है, समुंदर में नई नई जगहों को खोजता है। खैर मुझे जो बताना था मैंने तो बता दिया। अब तुम सब यार कमेंट बॉक्स खाली है, तुम सब जो पूछना चाहते हो कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो, मैं तुम्हारे सवालों का जवाब देने का ट्राई करूंगा। और हाँ, वीडियो पसंद आया तो लाइक मार दो यार, चैनल पे नए आ गए हो इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर देना। साथ ही साथ मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो करना मत भूलना, और हाँ इस वीडियो को भी शेयर करना मत भूलना।
तो यार मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, फिलहाल के लिए बाय।
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと噂の Dreaming Girl 忘れないで。でも気持ちは伝えてしまえばいつかこの夢は覚めてしまうだろうな。青い影が揺れる街角。